हेलो फ्रेंट्स आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल नौर्थ इंडियन फूड विट इंदू में तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले तो आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ शादियों में मिलने वाले फ्रेंच फ्राइस बनानी की रेसिपी वो भी एकदम हलवाई स्टाइल में ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं और एकदम जटपट बनकर ये तैयार हो जाते हैं तो चलिए फिर इस रेसिपी को हम शुदू करते हैं तो यहां फ्रेंच फ्राइस बनाने के लिए मैंने बड़े साइस के चार आलू लिये हुए हैं इसके छिलके को मैंने पहले से ही छील लिया है, अब हम यहाँ आलू को कट करके कई पार्ट्स में डिवाइट कर लेंगे, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि french fries बनाने के लिए मैं किस तरह से आलू को कट कर रही हूँ, तो सेम इसी तरह से आप भी इसे कट करें, तो यहाँ इसे हमें ना तुजादा पतला और ना ही जादा बहुत मोटा रखना है, तो यहाँ इसी तरह से मैं सारे आलू को कट कर तो अब हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और अब मैं यहां इसमें डाल रही हूं अद्रक लेसुनर हरी मिर्ची का पेस्ट तो यहां पहले मैं इन दोनों चीजों को डाल कर अच्छे से आलू के साथ मिक्स कर ले रही हूँ तो यहां मैंने इसे मिक्स कर दिया है तो अब मैं इसी में से आधे आलू को निकाल कर अलग कर दे रही हूँ क्योंकि यहां आधे आलू को हम दूस्टे कलर के फ्राइस बनाएंगे तो अब इस आलू में हम डाल देंगे आदे छोटी चम्मच नमक और यहां नमक डाल कर हम एक बार फिर से इसे आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच अर रोट इसे डालने से आलू का ये सारा moisture एब्जॉब कर लेगा तो इसे हम mix करते हुए आलू के साथ अच्छे से coat कर देंगे तो यहां हमारे आलू अब ready है फ्राइ होने के लिए तो मैंने यहां पहले से ही तेल को रख दिया था गरम होने के लिए तो अब थोड़ा थोड़ा करके हम आलू को डालते जाएंगे और यहां इने फ्राइ करने के लिए हमें flame को medium पर ही रखना है तो यहां हमारे आलू फ्राइ हो रहे हैं तो यहां हम एक बार बीच में इसे अलट पलट देंगे जिससे कि यह चारों तरफ से अच्छे से fry हो जाएं तो यहां हमारे आलू अच्छे से fry हो चुके हैं और यह अंदर से भी एक्दम पक गए हैं तो अब हम इसे छान करके अलग निकाल लेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं कि कितने क्रिस्पी फ्रेंच फ्राइस बनकर हमारे तयार हुए हैं अब मैं यहाँ से निकाल दे रही हूँ एक पेपर पे जिसे कि इसमें से जो एक्स्टर ओईल है वो निकल जाए तो अब यहाँ जो हमने आदी आलू बचा करके रखी थी उसे ले लेंगे और उसमें भी डाल देंगे आदी छोटी चमच नमक और यहाँ नमक को डाल के मिक्स करने के बार इसमें भी हम डाल देंगे दो चमच अरा रोट और अरा रोट को भी हम डाल के अच्छे से कोट कर लेंगे आलू के साथ और अम मैं यहां इसमें डाल दे रहे हूं बस जरा सा ओरेंच फूट कलर इसे भी हम आलू के साथ अच्छे से कोट कर लेंगे और ये भी अब फ्राय करने के लिए रेडी है तो इसे भी थोड़ा थोड़ा करके मैं यहाँ पर तेल में डाल दूंगी और इसे भी हम medium flame पर fry कर लेंगे तो यहाँ flame को हमें बिल्कुल भी hyper नहीं रखना है नहीं तो उपर से तो हमारे aloo fry हो जाएंगे पर अंदर से कच्छे रह जाएंगे तो यहाँ बीच में हम इसे एक बार पलट देंगे जिससे की चारों तरफ से यह अच्छे से fry हो जाए तो यहाँ मारे french fries एकदम fry हो करके तयार है तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया color इसमें आया है और कितने ही बढ़िया यह देखने में लग रहे हैं और खाने में यह उतने ही टेस्टी लगते हैं तो यहाँ इसे भी मैं छान करके अलग कर ले रही हूँ तो यहाँ मैंने दो color के french fries बना करके तयार किये हैं आप चाहे तो plain भी रख सकते हैं तो यह बिल्कुल यह असान सी recipe है आप चाहे इसे बना कर snacks के तोर पर serve कर सकते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं कि अंदर से भी यह एकदम अच्छे से पक गए हैं तो आप भी इस असान सी french fries बनानी की recipe को बना कर जरूर try करें और मुझे comment section में बताना बिल्कुल भी न भूले कि कैसी लगी आपको यह हलवाई style में french fries बनानी की recipe और अगर आपको आज की recipe पसंद आई हो तो please मेरे चैनल को जादे से जादे लाइक करें share करें and subscribe करें और bell icon दवाना बिल्कुल भी न भूले so thanks for watching मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई recipe के साथ